हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की जो मेरी रेसिपी है वो चीज़ paneer parcel की रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कप दूध लिया था, उसमें आधा चम्मच शक्कर डालेंगे और एक चम्मच yeast डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको हम पंद्रह मिनट के लिए ढक कर रख देंगे, जिससे yeast हमारी राइज़ हो जाए। और आपको बिल्कुल फ्रेश yeast यूज़ करनी है, अगर पुरानी होगी तो वो राइज़ नहीं होती और फिर आटा भी हमारा नहीं फूलता है। तो यहाँ पे हमने डेढ़ कप Maida ले लिया है, उसमें हम आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे और सबको मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ पे अपना एक्टिवेटेड yeast ऐड कर देंगे, जो कि हमने दूध और शक्कर के साथ मिक्स करके रखा था। अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे और ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के गूँदेंगे आटा हम। ज़्यादा पानी नहीं डाल देना एक बार में, धीरे धीरे पानी डालें, एक सॉफ्ट सा डो बना लेना है आपको। तो ये डो हमारा रेडी हो चुका है। तो इसको अब हम आधे से एक घंटे के लिए रख देंगे। अगर आप चाहें तो दो से दो घंटे या तीन घंटे के लिए भी रख सकते हैं। यहाँ पे हम हल्का सा oil लगाएंगे। अब हम इसे कवर करके रख देंगे। अब यहाँ पर हम डेढ़ चम्मच दही लेंगे, आधा चम्मच Ginger-garlic का पेस्ट लेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच tikka masala और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसमें हम अपने Paneer के छोटे छोटे से क्यूब्स ऐड कर देंगे। ज़्यादा बड़े क्यूब्स नहीं रखने आपको, Paneer के छोटे छोटे ही क्यूब्स रखने हैं, सबको मिला लेंगे। अब हम आगे के प्रोसेस पे चलते हैं। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा बिल्कुल oil लिया है, इस पर हम चॉप्ड अनियन ऐड करेंगे। एक मीडियम साइज़ का प्याज था जिसको हमने बारीक बारीक काट लिया था, इसको हल्का गुलाबी होने तक फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें एक टमाटर जो बारीक बारीक काट लिया हमने उसको भी ऐड कर देंगे और सबको अच्छे से पका लेंगे। जब ये सब अच्छे से पक जाएगा तो इसमें हम मैरिनेटेड Paneer ऐड कर देंगे। यहाँ पे Paneer हमने ऐड कर दिया है, इसको भी अच्छे से पका लेंगे। इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से आपको कुक कर लेना है। यहाँ पे Paneer हमारा अच्छे से पक गया है तो इसमें हम one tablespoon tomato ketchup add करेंगे, वन टेबल स्पून Mayonnaise ऐड करेंगे। अब हम इसमें half teaspoon hot chilli sauce add करेंगे और one tablespoon cheese cream add करेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पे मिक्सचर हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए अब अपना डो को देख लेते हैं। डो भी हमारा राइस हो चुका है। अब हम इसे फिर से 30-40 सेकंड के लिए नीट कर लेंगे। अब हम इसके स्मॉल साइज़ के बॉल्स बना लेंगे। तो यहाँ बॉल हमारे बन चुके हैं। तो अब हम तो एक एक पेड़ा लेंगे और उसको पूड़ी की शेप में बेल लेंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, नॉर्मल एक पूड़ी का शेप देना है आपको। अब हम यहाँ पे ट्राई एंगल में वाटर लगाएंगे, तीन कोने पे पानी लगा लेंगे। तो जिस तरह हम फोल्ड कर रहे हैं आपको उसी तरह फोल्ड कर लेना है। आपको तीनों कोनों को आपस में चिपका देना है इस तरीके से। अब हम इसमें अंदर स्टफिंग करेंगे Paneer की। तो यहाँ पे हम डेढ़ चम्मच रख रहे हैं और इसमें हम चीज़ स्लाइस ऐड करेंगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी लगाएंगे तीनों कोनों पे और आपस में चिपका देंगे। इस तरीके से आपको भी चिपकाना है। तो यहाँ पे हम इसी तरीके से सारे बना लेंगे अपने पार्सल्स। यहाँ पे हमारे पार्सल्स बन के रेडी हो चुके हैं। तो इनको हम 180 डिग्री सेल्सियस में 20 मिनट के लिए पका लेंगे। यहाँ पे हमारे चीज़ paneer tikka parcel बन के रेडी हो चुका है। तो अगर मेरा वीडियो, मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.